सभी को मेरा नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का मैं अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं इंडियन इकोनॉमी का दो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट मॉडल आंसर। इसके पहले के लेक्चर में चार लेक्चर में ऑलरेडी मॉडल आंसर का बना चुका हूं इंडियन इकोनॉमी का, जिसमें टोटल आठ क्वेश्चन मैं डिस्कस किया हूं। जो भी इस वीडियो को नहीं देखे हैं उनसे रिक्वेस्ट है जाके हमारे इस आठ चार वीडियो को जरूर देखें और उसमें जो कैसे मेंस का answer writting किया जाए, और ख़ुद मैं अपनी जो बीपीएससी मेंस की जो आरटीआई कॉपी है मैं उसको भी आपको सैंपल के रूप में बताया हूँ कि कैसे कंपेयर करके मैं पढ़ा बताया था कि क्या लिखने पे और भी अच्छे नंबर लाए जा सकते हैं। क्योंकि मैं जो लास्ट जो लेक्चर था उसमें मैं एक कॉपी दिखाया था आरटीआई जिसमें हमको ट्वेंटी टू मार्क्स था एक इंडियन इकोनॉमी के क्वेश्चन में, तो मैं बताया था कैसे इसको आप पच्चीस नंबर तक कभी ला के लाकर ला सकते हैं नंबर। तो जो भी नहीं देखा उसको वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद जो है अभी आपको पता है कि सिक्सटी सेवन्थ जो है बहुत ही नज़दीक आने वाला धीरे धीरे, अब तो लगभग साठ दिन बचा हुआ है। तो अभी साठ दिन में अब एक बार फिर से मैं एक और प्रोग्राम लॉन्च कर रहा हूँ मेंस के रिगार्डिंग, क्योंकि काफ़ी सारा कॉल या मैसेज आ रहा है कि हमको फिर से नए ग्रुप में ऐड होना है। तो एक नवंबर से छठ पूजा के जस्ट बाद ही एक फिर से लगभग पचास दिन का मेंस answer writting प्रोग्राम हम शुरू करेंगे, जिसमें शेड्यूल ये रहेगा कि पचास दिन में कोशिश करेंगे कि पेपर फर्स्ट और सेकंड का जितना भी मोस्ट इम्पोर्टेंट जितना भी क्वेश्चन या टॉपिक है उसका हर एक का डेली answer writting क्वेश्चन कर लेंगे, पर डे दो क्वेश्चन करेंगे, ठीक ना। फिर उसमें उसका फुल टेस्ट हो जाएगा, फिर हाफ टेस्ट का भी हम कर देंगे। मतलब कुछ ऐसा प्लान होगा कि पर डे दो क्वेश्चन आपको दिया जाएगा लिखने के लिए टॉपिक वाइज, फिर जो है ना उसमें एक डीआई दिया जाएगा डेली कंप, एक नहीं दो दिया जाएगा डीआई बनाने के लिए, क्योंकि डीआई बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका है अब, अब तो। तो दो क्वेश्चन जीएस का रहेगा, दो क्वेश्चन डीआई का दूंगा डेली, ठीक ना। उसके बाद फिर जब कोई एक सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा, जैसे मान लीजिए इंडियन हिस्ट्री हम लोग स्टार्ट करेंगे, तो इंडियन हिस्ट्री में लगभग जो है ना पाँच दिन का प्रोग्राम रहेगा, जिसमें लगभग दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको लिखवा दूंगा। फिर जब ये इंडियन हिस्ट्री खत्म हो जाएगा फिर इसका एक आपको फुल टेस्ट में मैं ले लूँगा। ऐसे करके हर एक पाँच दिन में लगभग, चूँकि अगर देखा जाए तो हिस्ट्री है, फिर करंट अफेयर्स है, फिर इंडियन पॉलिटी है, फिर इंडियन इकोनॉमी है और साइंस टेक है, तो डीआई तो मैं डेली कराऊंगा। तो लगभग जो है ना आपका इसमें पांच सेक्शन है, और मैं, मैं मेरा ऐसा कुछ होगा प्लानिंग कि लगभग पच्चीस दिन के अंदर जो है ना डेली answer writting हो जाए हर, हर एक टॉपिक का, और हाफ टेस्ट भी हो जाए। फिर पच्चीस दिन के बाद मतलब लगभग कि जो पूरा दिसंबर के आसपास जो है ना हम लोग सिर्फ और सिर्फ फुल टेस्ट ही देंगे। ये सिर्फ उनके लिए है जो कि एक नवंबर के बैच में ऐड होंगे, बाकी तो जिनका जो ऑलरेडी पहले चला तो, तो उन, उनका चलता ही रहेगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके पहले हाँ एक और कि जिनको भी एल एस डब्ल्यू हिस्ट्री और ज्योग्राफी का टेस्ट देना है वो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। और कोई भी अगर जानकारी चाहिए इन्फॉर्मेशन आपको नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर लीजिए, व्हाट्सएप कर लीजिए, आपको अच्छी जानकारी मिल जाएगी। अब आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और यहाँ कोशिश करते हैं कि जानने का कि जो है कैसे एक बेहतर आंसर लिखा जाए। तो को, जो पाँचवें दिन का जो क्वेश्चन था उसमें आपको दिया गया था कि भारत सरकार द्वारा गरीबी उन्मूलन के लिए विभिन्न कार्यक्रमों के कार्यान्वयन के बावजूद गरीबी अभी भी मौजूद है, गरीबी के क्या कारण हैं और इस दिशा में इस दिशा में सरकार के प्रमुख पहलुओं का चर्चा करें। तो देखिए, अगर क्वेश्चन को ध्यान से अगर पढ़ेंगे तो पहला तो यही है कि भारत सरकार के द्वारा आज़ादी के बाद देखिएगा पंचवर्षीय योजना भी चला जा रहा है, फिर कई तरह के आपको जो गरीबी उन्मूलन को ध्यान में रखते हुए अलग स्पेशल कार्यक्रम भी चलाया जाए, लेकिन फिर भी अभी भी गरीबी मौजूद है। तो आखिर ये आखिर क्यों, आखिर ये क्या वजह है कि इंडिया में अभी भी गरीबी मौजूद है, इसका क्या कारण है और इस दिशा में सरकार के प्रमुख पहलुओं की क्या करें, चर्चा करें। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि इसी का सेम टू सेम क्वेश्चन था, सिक्सटी थर्ड BPSC mains में पूछा था। तो मैं जो एग्ज़ाम दिया था सिक्सटी अपेयर हुआ था, तो वो कॉपी मैं आपको दिखाता हूँ और कैसे तब फिर जो अभी का मैं मॉडल आंसर दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा सिंपल सा आप लोग के साथ मेरा एक ये है कि आपको जो बीपीएससी जो मार्किंग पैटर्न देती है, जो नंबर देती है, वो आप देखिए और अभी आप क्या उसमें और सुधार करेंगे कि आपको उससे भी और अच्छा नंबर आए। तो ये देखिए सिक्सटी थर्ड का एक क्वेश्चन यही था कि बिहार भारत में गरीबी के अनुमान पर चर्चा करते हुए गरीबी के लिए जिम्मेदार कारकों की व्याख्या करें, भारत सरकार द्वारा गरीबी दूर करने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो क्वेश्चन उसी के आसपास है, क्योंकि देखिए बीपीएससी में यही होता है कि लगभग टॉपिक वही रहता है, क्वेश्चन को थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज कर देता है और लगभग आंसर मेरा मोटा मोटी वही लिखना होता है। सबसे पहले आइए जो ये सिक्सटी थर्ड का क्वेश्चन था जीएस पेपर सेकेंड में इंडियन इकोनॉमिक्स में, कि क्वेश्चन का डिमांड यह था भारत में गरीबी के अनुमान का चर्चा करते हुए गरीबी के जिम्मेदार कारकों की व्याख्या करें। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन को दो तीन बार पढ़ना इसलिए भी जरूरी क्योंकि यहाँ क्वेश्चन का देखिए तीन पार्ट हो गया। पहले भारत में गरीबी का क्या अनुमान है उसका हम चर्चा करेंगे, सेकंड पार्ट में इसका क्या जिम्मेदार कारक लिखेंगे, और फिर सरकार द्वारा गरीबी को खत्म करने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। अगर यहाँ अगर इसको आप देखिए लगभग तीन सेक्स तीन पार्ट में आपको आंसर को इक्वल पार्ट में लिखना पड़ेगा। अगर आप इसको 450 वर्ड में मान लीजिए लिखते हैं तो कोशिश करना है कि लगभग 120 130 वर्ड में तीनों सेक्शन को इक्वल रूप में हम क्या करेंगे, लिखेंगे। तो आइए जो मैं लिखा था तब फिर मैं जो आज का मॉडल आंसर उसको डिस्कस करूंगा जो क्वेश्चन दिया था। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में यहाँ से स्टार्ट किया हूँ। देखिए कि गरीबी वह सामाजिक आर्थिक वंचना है जिसमें देश के नागरिक को आधारभूत सुविधा प्राप्त नहीं हो पाती है। अमर्त्य सेन के अनुसार सुविधाओं का अभाव गरीबी है। वहीं विश्व बैंक के अनुसार 1.9 डॉलर प्रतिदिन खर्च करने वाले व्यक्ति गरीब है। अब देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा भूमिका लिया और भूमिका लिया मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा कुछ लफाजी नहीं किया। मैं सिंपल सा बात है कि एक तो इसका बेसिक सा क्या गरीबी की परिभाषा था उसको डिसाइड कर दिया। दूसरा मैं यहाँ देखिए सबसे बड़े जो हमारे देश के अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन है जिनको नोबेल प्राइज भी मिला, उनका मैं कोटेशन लेते उन्होंने गरीबी को कैसे परिभाषित किया वो बताया। और एक मैं इंटरनेशनल भी संस्था वर्ल्ड बैंक के अनुसार गरीबी क्या होता है ये मैं दिखाने का प्रयास किया यहाँ पे।
हाँ, एक चीज़ और है, आज हमको कई सारा कॉल या मैसेज इस बात को लेके आया सर कि मेरी राइटिंग बहुत ही ख़राब है, क्या बीपीएससी में मार्किंग नहीं होगा, क्या हमको नंबर नहीं मिलेगा। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपका राइटिंग पढ़ने के लायक है और कंटेंट बहुत बेहतर है तो आप आराम से इस निश्चिंत रहें कि आपको अच्छे मार्क्स आएंगे। आप देखिए यहाँ जो मैं जो लिखा हूँ ये मतलब कि क्या है कि ऐसा राइटिंग है जो कि आराम से आदमी पढ़ सकता है। सबसे उसमें भी सबसे बड़ी बात है कंटेंट। देखिए अगर इसको कोई भी पढ़ेगा तो देखा नहीं कंटेंट काफ़ी बेहतर है और तो आपका काम चल जाएगा। और आगे देखते हैं, हाँ तो वही ध्यान रखिएगा कि जो जहाँ तक राइटिंग का सवाल है, राइटिंग में हाँ ये ध्यान रखना है कि आपका आंसर पढ़ने के लायक हो, बाकी बहुत अधिक सुंदर अगर नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं। हाँ प्रैक्टिस करते चलें, कोशिश करना है कि दिखने मतलब कि पढ़ने लायक लिखना है। चलिए तो यहाँ पे वही देखिए आगे, आगे मैं लिखा हूँ कि भारत में गरीबी अनुमान या आकलन के लिए सरकार द्वारा कई समिति का गठन किया गया है, इनके द्वारा सिफारिश की मुख्य बिंदु निम्नलिखित है। अब मैं यहाँ पे जो भी गरीबी के आकलन जो भी सिफारिश योजना योजना आयोग ने दिया है, लकड़ावाला समिति ने दिया है, दंतेकार समिति ने दिया है, तेंदुलकर समिति ने दिया है, रंगराजन ने और नीति आयोग ने दिया है। तो मैं यहाँ पे पहले ही सब बता दिया कि कौन कौन गरीबी का अनुमान किन किन जो समिति ने लगाया है। अब यहाँ मैं दिखा दिया तेंदुलकर समिति के आधार पर गरीबी जनसंख्या लगभग बाईस प्रतिशत है, फिर रंगराजन समिति को सत्ताईस प्रतिशत है। विभिन्न समिति द्वारा उपभोग आय आदि का आधार बनाया जाता है। वही वर्ल्ड बैंक 1.9 डॉलर के हिसाब से देश में लगभग चालीस प्रतिशत गरीबी है जनसंख्या। तो मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा जो है यहाँ पे अनुमान लगा दिया कि कहाँ कहाँ थोड़ा सा मेरा गलती यहाँ ये रहा कि जो है अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा बता देता कि जैसे तेंदुलकर समिति ने कितना किस बेसिस पे कितना रुपया प्रति व्यक्ति खर्चा करने पे या रंगराजन ने कितना खर्चा करने पर लगाया है, तो और भी थोड़ा सा मेरा आंसर बेहतर हो जाता, ठीक ना। तो यहाँ ये हो गया। अब यहाँ पे आगे यहाँ पे मैं देखिए लिखा दिया। अब देखिए अगला मैं डायरेक्ट यहाँ स्टार्ट होगा कि भाई आखिर क्या वजह है गरीबी का, क्योंकि देखिए थोड़ा सा अनुमान में थोड़ा सा हमको और लिखना चाहिए था, अगर अनुमान में थोड़ा सा और कुछ हम डेटा डालते तो नंबर हमको ज़्यादा मिल सकता था। अब यहाँ ये देखिए अगला जो यही है कि गरीबी का जो आपका यहाँ देखिए कारण। अब देखिए मैं कारण यहाँ क्या किया हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा मैं क्या बना दिया, फ्लो चार्ट बना दिया ऐसे करके। देख रहे हैं यहाँ पे ये जो फ्लो चार्ट में बनाया, यहाँ पे देखिए फ्लो चार्ट में हम सब कुछ आ, आ, लिखने का शामिल कर। देखिए आपको यहाँ इधर सबसे पहले राइट साइड में देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आर्थिक कारण, कृषि का अलाभकारी होना, लघु कुटीर उद्योग का अभाव, ऋण की सुविधा नहीं होना, पूंजी निवेश की कमी, सामाजिक कारण जनसंख्या वृद्धि, जातिवाद, रूढ़िवादिता दिखा दिया, फिर राजनीतिक शक्ति की कमी, औद्योगिक नीति का अभाव है, तकनीकी कारण पुराने मशीन है, सेवा क्षेत्र में अभाव है, प्राकृतिक का देखा बाढ़ सूखा ये सब मानसून की मतलब अनियंत्रित है। ये देखिए मैं यहीं पे फ्लो चार्ट में जो मतलब कि कारण को दिखाने का प्रयास किया और मैं यहाँ पे दिखा दिया कि भूमि का असमान वितरण है। ऐसे करके आप फ्लो चार्ट भी बना सकते हैं। बाकी मैं यहाँ देखिए एक यहाँ डायग्राम बनाया गरीबी का दुष्चक्र, ऐसा करके बताया कि भाई निम्न आय होगा तो निम्न पूंजी निवेश होगा, फिर कम बचत होगा तो फिर गरीबी बढ़ता रहेगा। ये जो गरीबी दुष्चक्र का मैं बना दिया। फिर यहाँ पे डायरेक्ट हम कारण करने के बाद सीधे हम आ गए क्वेश्चन के थर्ड पार्ट पे कि भारत सरकार द्वारा गरीबी को दूर करने के लिए उपाय मुख्यतः दो तरीकों से किया जा रहा है। एक तो गरीबी निवारण को वही उपाय, मैं पहला तो हमारी सरकार क्या करे, आर्थिक समृद्धि के द्वारा करती है, पंचवर्षीय योजना चला रही है, और दूसरा विभिन्न योजनाओं के माध्यम से भी हमारे देश की गरीबी को दूर करने का प्रयास सरकार कर रही है। हमें वही लिखा दे यहाँ पे, तो प्रथम वही लिखा हूँ कि भारत सरकार द्वारा अभी तक बारह पंचवर्षीय योजनाओं को पूरा किया जा चुका है। उन्नीस सौ नब्बे के पहले भारत के विकास लगभग तीन से साढ़े तीन प्रतिशत वार्षिक, वही अब नब्बे के बाद हमारे देश का विकास दर आठ से नौ प्रतिशत रह रही है। स्पष्ट है कि आर्थिक समृद्धि से देश की जीडीपी बढ़ने के साथ साथ जो देश की गरीबी भी खत्म हो रही है। उन्नीस सौ इक्यावन में देश का लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या गरीब थी, वहीं पे वहीं अभी वर्तमान में लगभग सत्ताईस प्रतिशत रह गया। मतलब रंगराजन समिति और तेंदुलकर समिति थोड़ा सा अंतर है, तो इसलिए मैं यहाँ लिख दिया हूँ। आगे पंचवर्षीय योजना के अतिरिक्त सरकार द्वारा कई विशेष कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं, जैसे कि एक है पीडीएफ का मैं जिक्र कर दिया यहाँ पे, ठीक ना। आगे फिर यहाँ पे मैं देखिए दिखा दिया क्या क्या वहाँ क्या मिलता है। फिर यहाँ पे विश्व तेजा कार्यक्रम दिखा दिया, मनरेगा दिखा दिया, मेक इन इंडिया दिखा दिया, मुद्रा योजना, धन जन सामाजिक सुरक्षा, मतलब मनरेगा, मतलब जितना भी उस समय हमको याद आ रहा था सब मैं यहाँ पे आपका जो कार्यक्रम लगभग जिक्र ही कर दिया। तो अंतिम देखिए मैंने कहा निष्कर्ष तक कहा जा सकता है कि भारत सरकार द्वारा देश में व्याप्त गरीबी को समाप्त करने हेतु पर्याप्त कदम उठाए गए हैं। आशा है कि दो हज़ार तीस तक भारत से यूएनओ द्वारा घोषित एसडीजी के लक्ष्यों को पूरा कर लेगा। तो अब देखिए इसमें हमको कितना मार्क्स मिलता है, बाईस मार्क्स मिला था, और ये बाईस उस साल उस सवाल के बहुत अच्छा था, मतलब बाईस मार्क्स मिलना सिक्सटी थर्ड के लिए बहुत ही मतलब कि बहुत अच्छा मार्क्स था, क्योंकि सिक्सटी थर्ड से मार्किंग जो है सेकंड पेपर में काफ़ी कम हुआ था। आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे जो है ना, हमेशा मैं बोलता हूँ कि जब भी कभी आंसर लिखिए तो हमेशा टू द पॉइंट रहिए, कोई एक्स्ट्रा बात मत देखिए। मैं जो है जो भी बात लिखा, हालांकि हालांकि ठीक है कुछ कुछ चीज़ें कम मैं लिखा, लेकिन मैं ये कोशिश किया कि जो प्रश्न का डिमांड है उससे हमको नहीं भटकना है। इसलिए मैं हमेशा बार बोलता हूँ जब भी कभी आप मेंस का राइटिंग करें तो प्रश्न का जो मेन डिमांड है उसको नहीं छोड़ें और उसी को बार बार पकड़े हैं और वही लिखने का कोशिश करें। और देखिए कई लोग का कहना कैसे चार पेज में आंसर को लिखा जाए, देखिए आप खुद देखिए यहाँ पे ये जो मैं यहाँ पे लिखा, हाँ कुछ कुछ का डाउट ये भी होता है कि क्या जो है ना कोई नया आंसर उसी पेज से शुरू कर सकते हैं ना, बेशक कर सकते हैं। अगर ये गलत होता हमको बाईस नंबर वो क्यों देते, सिंपल सी बात है। यहाँ देखिए मैं ख़त्म किया, देखिए और कई लोगों का यह होता है क्या फॉर लाइनिंग देना, यहाँ बिल्कुल लाइन लाइन मत दीजिए, सिंपल उत्तर साथ लीजिए, या तो यहाँ उत्तर लिखिए या तो यहाँ पे लिख दीजिए, कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्योंकि कई बार हमको डॉट मैसेज कॉल आता है इसमें बता दिया। अब देखिए कैसे एक पेज, दो पेज, फिर ये तीन पेज और ये लगभग चार पेज, मतलब कि लगभग चार पेज में मैं लगभग पूरा आंसर को जो है लगभग ये ख़त्म कर दिया हूँ। तो ऐसे करके ना चार पेज, साढ़े चार पेज आप लिख के अपने आंसर को बिल्कुल ही ख़त्म कर सकते, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। आप देख सकते हैं राइटिंग को जहाँ तक लेके देखिए, जैसा मैं राइटिंग लिखा हूँ, अगर ऐसा आप लिख पा रहे हैं तो आप अच्छी स्थिति में, कहीं घबराने की जरूरत नहीं। हाँ जिनका अच्छा है तो उन, उनका तो कोई दिक्कत है ही ना। हाँ जिनका राइटिंग थोड़ा, जिनको डर है कि क्या हमको मार्क्स मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि कई बार ऐसे जो है ना इंफॉर्मेशन आती है कि राइटिंग ख़राब होने से आपका नंबर कट जाता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, मैं बार बोलता हूँ राइटिंग आपको पढ़ने के लायक होना चाहिए। अब ये तो हो गया कि मैं अपना जो खुद का कॉपी दिखा दिया। अब देखिए जो मैं दिया था कल जो डेली प्रोग्राम में, वही क्वेश्चन मैं आप लोग को करता हूँ। कैसे मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए क्वेश्चन तो वही है कि भारत सरकार द्वारा गरीबी उन्मूलन के लिए विभिन्न कार्यक्रम के चलाने के बाद अभी भी गरीबी मौजूद है, गरीबी के क्या कारण है, इस दिशा में सरकार के प्रमुख पहलुओं की चर्चा कीजिए। आइए हम बारी बारीकी से इस पूरे टॉपिक को भी कवर कर लेंगे। चलिए देखिए मैं यहाँ पे क्या लिखा हूँ, तो भूमिका वही लिख सकते हैं, गरीबी क्या होता है। उसके बाद देखिए मैं यहाँ सिंपल क्या लिखना है कि आज़ादी के बाद भारत सरकार गरीबी उन्मूलन के लिए निम्न प्रयास कर सक, कर रही है। जैसे प्रयास में क्या है, पंचवर्षीय योजना चला रही है, कृषि उद्योग सेवा का विकास कर रही है, गरीबी उन्मूलन कर रही है। अभी हमें दिखा दिया हूँ कि अभी तक बारह पंचवर्षीय योजना खत्म हो चुका है देश में। अभी तक आपको पता है बारह बारह पंचवर्षीय योजना खत्म हो चुकी है। फिर कृषि का विकास समुचित विकास नहीं हो रहा है, बीस सूत्रीय कार्यक्रम इसे लागू हुआ है, लेकिन इस सब के बावजूद भी हमारे देश में अभी भी यहाँ लिखा ना, फिर भी कई आंकड़े बताते हैं कि भारत में गरीबी क्या है, व्याप्त है। अब यहाँ देखिए मैं कई रिपोर्ट के द्वारा अपने आंसर को, लेटेस्ट रिपोर्ट के द्वारा अपने आंसर को और मैं बेहतर करने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए हम यहाँ क्या लिखा, रिपोर्ट अभी वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक दो हज़ार बाईस के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब तो बाईस करोड़ गरीब भारत में ही हैं। दूसरा एन एस एस ओ के अनुसार इक्कीस प्रतिशत आबादी अभी भी क्या है, गरीब है। वर्ल्ड बैंक के अनुसार भारत में एक्सट्रीम पॉवर्टी मतलब बहुत ही अत्यंत खराब गरीबी जो है ना, लगभग अभी भी जो है लगभग दस प्रतिशत पूरे आबादी का है, जो कि वन पॉइंट नाइन डॉलर से भी कम खर्चा करता है। तो ये मैं देखिए कुछ आ, हमारे देश के आ, जो कुछ संस्था का रिपोर्ट जिक्र कर दिया और कुछ वर्ल्ड का भी कर दिया। इससे क्या होता है, उनको लगेगा एग्जाम को नहीं इसके पास सारा नॉलेज है, हाँ इसने बेहतर ढंग से रिप्रेजेंट करने का कोशिश किया है। अब यहाँ लिखे हैं कि आखिर क्या वजह है कि आज़ादी के सत्तर वर्ष बाद भी हमारे देश में गरीबी खत्म नहीं हुई। कार्यक्रम क्वेश्चन का डिमांड क्या था, कार्यक्रम तो बहुत सारे चल रहे हैं लेकिन फिर भी अभी भी गरीबी खत्म नहीं हुआ। इसके वजह मुख्य वजह क्या, देखिए पहला तो हम लिखेंगे आर्थिक कारण। देखिए हुआ ये हुआ कि हमारे देश में जो आर्थिक नियोजन से जुड़ी समस्या है, मतलब आर्थिक नियोजन सही ढंग से नहीं हो पाया। अभी भी हमारे देश में कई तरह के क्षेत्रीय विषमता, जैसे बिहार अभी पिछड़ा है या उड़ीसा हो गया, और भी कई सारे राज्य हैं जो कि काफ़ी पिछड़े कंडीशन में, क्योंकि वहाँ पे पंचवर्षीय योजना में बराबर सब पर ध्यान नहीं दिया गया। उसके बाद कहीं ना कहीं कृषि और संबंधित क्षेत्र का धीमा विकास है, सामाजिक क्षेत्र में अपर्याप्त निवेश हो रहा है, मतलब शिक्षा स्वास्थ्य पर। कृषि क्षेत्र से सीधे सेवा क्षेत्र में हम लोग क्या कर गए हैं, ट्रांसफर। मतलब कहने ये है कि भारत देखिए पहले आपको पता होगा कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में हम लोगों ने कृषि पर ध्यान दिया, दूसरे हमने उद्योग पर ध्यान दिया, लेकिन उसके बाद फिर हम हरित क्रांति ला दिए और भी हम सिर्फ कृषि में ही इनिशिएटिव लिए चले गए। लेकिन सेकेंडरी सेक्टर या उद्योग क्षेत्र पर हमको हमने बढ़ावा नहीं दिया। और फिर उन्नीस सौ उन्नीस सौ नब्बे में क्या हुआ, हम सीधे सर्विस सेक्टर में इंटर कर गए। तो हम हमारे देश में क्या हुआ, इन सेकेंडरी सेक्टर को या उद्योगों का विकास का उतना माहौल ही नहीं मिला, इसलिए जो है ना गरीबी खत्म नहीं हो पाया। फिर रोजगार क्षमता का अपर्याप्त है, संगठित क्षेत्र का विस्तार, सॉरी हाँ यहाँ पे संगठित नहीं असंगठित क्षेत्र, यहाँ लिखे सॉरी यहाँ गलती हो गया, असंगठित क्षेत्र ज़्यादा हमारे यहाँ हो गए, संगठित बहुत कम है, मतलब कि जो बड़े बड़े कंपनी में कम लोग हैं, छोटे छोटे कंपनी ज़्यादा हैं जहाँ पे वो असंगठित क्षेत्र के लोग रहते हैं। भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, लाभार्थियों की सही पहचान मुश्किल मुश्किल हो गया है। और सबसे बड़ी बात है हमारे भूमि का क्या है, असमान वितरण है। फिर यहाँ देखिए मैं लिखा हूँ कि अगला प्रॉब्लम क्या है हमारे देश में कि पचहत्तर वर्षों में देखा कि कार्यक्रम और नीति संबंधी कुछ कारण जैसे कि गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम का बिना गहराई से जांच के लागू कर दिया जाना, फिर वित्त की कमी है, प्रशासनिक उदासीनता है, अल्पकालिक दृष्टिकोण है, मतलब कि हम लोग भारत सरकार या और भी जो है ना, हम लोग छोटे मतलब कि शॉर्ट टर्म दृष्टिकोण अप्रोच रखते हैं गरीबी को ख़त्म नहीं, हमको शॉर्ट टर्म के साथ साथ लॉन्ग टर्म अप्रोच भी गरीबी को ख़त्म करना के लिए अपनाना चाहिए। फिर देखिए इम्प्लीमेंटेशन संबंधी कई कार्य समस्या जैसे धांधली हो जा रहा है, भ्रष्टाचार हो जा रहा है, समन्वय की कमी, मतलब केंद्र और राज्य आपस में गरीबी को ख़त्म को लेके एकजुट नहीं रह, रहते हैं। और सबसे बड़ी बात है वह अवेयरनेस की कमी क्या है देश में कमी है। तकनीकी में क्या है कि मशीनीकरण का अभाव है। अन्य में देखिए हमारे देश में राज्य में कई जगह राजनीतिक अस्थिरता रहती है, अस्थिरता लिखिएगा, ठीक ना। फिर आपदा आ जाती है, कभी बाढ़ कभी सूखा आ गया, आधारभूत संरचना का अभाव हो जाता है, जाति प्रथा है, ज्वाइंट फैमिली, ये सब कहीं ना कहीं जो है ना कारण जिससे अभी हमारे देश में गरीबी नहीं गया है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं गरीबी दुष्कर। देखिए यहाँ पे कित ये डायग्राम आप जब भी कभी गरीबी को बनावेगा ये आपको गरीबी दुष्कर का जो है ना ये डायग्राम दिखाइए। गरीबी है, अभाव है, कम उत्पादन होगा, बेरोजगारी होगा, निम्न आय होगा, कम बचत होगा, कम निवेश होगा और आर्थिक वृद्धि कम होगा, गरीबी रह ही जाएगा। ये जो साइकिल हमारे देश में चल रही चलता ही रहा है। अब देखिए ये तो हो गया कि क्वेश्चन में अगर ये पूछेगा कि भारत सरकार गरीबी के उन लोग के कई कार्यक्रम के इम्प्लीमेंटेशन के बावजूद भी अभी भी देश में गरीबी मौजूद है, तो वही लिखिएगा कि गरीबी मौजूद यही कि आर्थिक कारण है, राजनीतिक कारण है, तत्कालिक कारण है, ये आप लिख सकते हैं, मतलब तकनीकी कारण लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए मैं आगे एक और आपको दिखाता हूँ इसी में कि अगर एक क्वेश्चन ऐसा वही कि सिंपल कि क्या गरीबी का क्या कारण है, इसका क्या सरकार योजनाएं चला रही है, उसके देखिए। अब देखिए टोटलिटी में कैसे इस कॉन्फ्लिक्ट लिख सकते हैं। देखिए सबसे पहले आप यहाँ क्या करें कि वैश्विक गरीबी, वैश्विक महायामी एक गरीबी सूचकांक निकालती है, यूएनडीपी, यूएनडीपी ये सूचकांक निकालते लगभग हर एक साल निकालती है। इसके दौरान बाईस के अकॉर्डिंग कहा गया है कि भारत ने लगभग सोलह वर्ष मतलब दो हज़ार पंद्रह पाँच से लेकर इक्कीस के बीच लग जो है ना भारत की गरीबी दर जो पहले जहां पचपन प्रतिशत थी अब वही घटकर लगभग सोलह प्रतिशत रह गई। परंतु गरीबी की स्थिति में जीवन यापन कर रहे लोगों की सर्वाधिक संख्या अभी भी लगभग 22 करोड़, 22.8 करोड़ कहाँ है, भारत में ही है। इस सूचकांक में दोनों बात कहा गया, ठीक है, इंडिया अपने लेवल पर बहुत अच्छा प्रयास कर रही है, जहां 55% था, अब गरीबी वहां घट के लगभग मुश्किल से 16% हो गया है, लेकिन अभी भी पूरे दुनिया में सबसे अधिक गरीब की आबादी कहाँ रह रही है, हमारे देश में ही रह रही है। अब देखिए मैं यहाँ पे लिख दिया गरीबी की परिभाषा, मैं यहाँ लिख दिया हूँ वही गरीबी क्षमताओं का अभाव है। नीति आयोग ने भी कहा है कि जीवित रहने, स्वस्थ रहने, दक्षता के लिए न्यूनतम आवश्यकताओं को पूर्ण करने का अभाव भी क्या है, गरीबी। देखिए हम फिर बोलते हैं, जब भी कभी कोई अगर परिभाषा आप लिखें, अगर आपको लिखने की इच्छा है किसी बड़े विद्वान का लिखने, अगर नाम दे के लिखें तो आपका आंसर में वेटेज बढ़ता है। फिर यह देखिए आगे हमारे लिखा हूँ कि आज़ादी के बाद देश के समग्र विकास द्वारा गरीबी उन्होंने जोर दिया गया, फिर भी गरीबी रेखा के नीचे 21.9 आबादी प्रतिशत रहती है। इसे निम्न रेखा से समझ देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक फ्लो चार्ट भी बना कर आपको दिखा दिया। देखिए 1960 में इतना प्रतिशत गरीबी था, फिर बढ़ गया, फिर बढ़ गया, उसके बाद धीरे धीरे घट घट के अभी कितना लगभग 21.9% हो गया है अभी लगभग ये हमारे। ऐसे भी देखिए मैं फिर बोलता हूँ, आप डेटा, फ्लो चार्ट, ग्राफ आपको अपने जो है ना प्रैक्टिस से यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट चलिए, अब देखिए यहाँ पे मैं लिख दिया हूँ गरीबी के क्या वही कारण। देखिए मैं लिखा हूँ आर्थिक कारण में क्या निम्न राष्ट्रीय आय है, विकास दर कम है, पूंजी की कमी है, बेरोजगारी, औद्योगिक पिछड़ापन है, भौगोलिक कारण उच्चावच मृदा है, राजनीतिक कारण में प्राकृतिक ये सब कारण लिख दिए, तकनीकी मशीनी का अभाव है, आधारभूत संरचना का अभाव है, फिर जाति प्रथा है, ज्वाइंट फैमिली है, ये सब मैंने यहाँ पे जिक्र कर दिया। बाकी यहाँ पे देखिए अब इसको मैं डिटेल में लिख दिया हूँ ताकि आप लोग आगे कोई भी क्वेश्चन होते हैं इसमें लिख सकें। यहाँ मैं लिखा दुनिया की सत्रह प्रतिशत आबादी मात्र 2.4 भूभाग पर निवास करती है, अर्थात भूमि की कमी हमारे देश में। फिर भारत का कुल राष्ट्र उत्पाद लगभग अभी लगभग इसको तो इसको काट दीजिए, लगभग ये 200 लाख करोड़ हो गया। कितना हो गया, 200 लाख करोड़ है, लेकिन जनसंख्या अब कितना हो गया, 140 करोड़ हो गया। मतलब कि उत्पाद कम है लेकिन जनसंख्या बहुत ही क्या है, ज़्यादा है, इसलिए प्रति व्यक्ति आय लगभग अभी जो है एक, एक लाख से कुछ ज़्यादा है, तो जो भी बहुत ही कम है, मतलब कि दूसरे देशों के कंपेयर में। उसके बाद में भारत में महंगाई दर काफ़ी हमेशा आठ नौ दस प्रतिशत रहती है, इससे भी कहीं ना कहीं जो गरीबी बढ़ती है। पूंजी की अपर्याप्तता है, निवेश हमारे देश में कम होता है। भारत में बेरोजगारी की दर लगभग सात से दस प्रतिशत, देखिए लगभग मैं बार बोलता हूँ, जब भी कभी आपको मतलब कि मोटा मोटी डेटा याद हो लगभग यूज़ करके निकले तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखिए मैं लिख ही दिया हूँ, क्योंकि देखिए बेरोजगारी भी एक बहुत बड़ा कारण, क्योंकि लगभग हमारे देश में बहुत सारे लोग तो बेरोजगार रहते हैं इसलिए गरीब है वो। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब अगला है कि जो है गरीबी का जो मेन वजह है एक ये भी है कि आय का असमान वितरण है, क्योंकि देखिए एक वैश्विक असमानता पर एक ऑक्सफैम की रिपोर्ट अभी हाल ही में आई है, उसमें कहा गया है भारत की सिर्फ 10 प्रतिशत जनसंख्या के पास पूरे देश की लगभग चौहत्तर पॉइंट थ्री प्रतिशत जो है ना आपका क्या है संपत्ति है। मतलब सिंपल यूँ समझिए टॉप जो टेन परसेंट की आबादी हमारे देश की है लगभग मतलब कि 140 करोड़ का अगर जो अगर टेन परसेंट निकालिएगा, देश के चौदह करोड़ लोगों के पास हमारे देश की जितनी संपत्ति है उसका पचहत्तर प्रतिशत लगभग हिस्सा रखे हुआ है, और जबकि निचली नब्बे प्रतिशत के पास मुश्किल से ना वही बीस प्रतिशत की संपत्ति, मतलब काफ़ी आय में क्या है और समानता है, इस जिसका विरोध लोहिया जी और भी ना जाने कई लोग ने किया है। अगला यहाँ लिखा हूँ कि और एकाधिकार जांच आयोग के अनुसार देश की लगभग पंद्रह सौ छत्तीस कंपनियां मात्र पचहत्तर परिवारों के ही कंट्रोल में है। ये भी कहीं ना कहीं एक जो है ना आर्थिक संकेंद्रण को दिखाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कई सारे रिपोर्ट का यूज कर रहा हूँ, कई सारे आयोग के भी रिपोर्ट का यूज करता। ऐसे रिपोर्ट या जो है ना डेटा जो अगर आप यूज करेंगे तो ऑब्वियसली बात अच्छे नंबर मिलेंगे। फिर देखिए मैं यहाँ सामाजिक कार्य में क्या दिखा हूँ कि हमारे देश में जो है ना वर्ल्ड बैंक के अनुसार जो है ना महिलाओं की जो कार्य जो भागीदारी जो काम करने की जो दर है मुश्किल से तेईस प्रतिशत है, ठीक ना। हमारे देश की अर्थव्यवस्था का मूल सामाजिक आधार पुरानी सामाजिक संस्थाएं तथा रूढ़िवादी है, जैसे जाति प्रथा है, ज्वाइंट फैमिली, इसके वजह से भी देश में गरीबी व्याप्त है। फिर हमारे देश में आधारभूत संरचना का अभाव है, बेसिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है जैसे कि आपको सड़क, ऊर्जा, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन की कमी है। फिर सामाजिक संरचना अगर हम बात करें शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास, यहाँ लिखा है शिक्षा मुश्किल चौहत्तर प्रतिशत लोग हमारे देश में पढ़े लिखे हैं। स्वास्थ्य के क्षेत्र में अगर हम देखें तो लगभग एक लाख आबादी पर मुश्किल सत्रह से अठारह डॉक्टर है। अब ऑब्वियसली अगर डॉक्टर अगर कम है या लोगों के पास इलाज के लिए अगर बीमार पड़ेंगे तो इलाज के लिए जो है ना उनको अधिक पैसा खर्चा करना पड़ रहा है, डॉक्टर कम है, डिमांड उनका ज़्यादा है डॉक्टर का। और आवास बीस प्रतिशत जन जनसंख्या के पास लगभग घर ही नहीं है। तो ये सब देखिए मैं किस तरह से यहाँ फ्लो चार्ट, डायग्राम, जैसे मैं सिंपल यहाँ क्या लिखा, आधारभूत संरचना का अभाव। कई लोग अब इसको क्या करते हैं, पूरा लगभग एक लगभग पाँच छः आठ लाइन में लिख के दिखाते हैं। अब देखिए कितना बहुत ही देखिए कितना मैं इस चीज़ को लिखने में आधारभूत संरचना का अभाव है, इसको लिखने में कितना देखिए कितना लिया वर्ड, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर यहाँ नौ दस ग्यारह, मतलब कि सभी बीस वर्ड भी नहीं हुआ और बीस शब्द में मैं बहुत सारा बात कह दिया। तो यही मैं बार बार बोलता हूँ कि मेंस का आंसर लिखना एक आर्ट या कला है, इसको आप अच्छे से लिखेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि जो आपको गाइड कर रहे हैं वो उनको भी एक्सपीरियंस होना चाहिए कि नहीं उन्होंने कैसे लिखा है। देखिए थोड़ा ध्यान रखें इस सब चीज़ों का। तो यहाँ देखिए आगे मैं लिखा हूँ कि राजनीतिक और प्राकृतिक कारण भी दिखा दिया हूँ। इच्छा शक्ति का अभाव है क्योंकि हमारे देश में कभी-कभी राजनीतिक अस्थिरता रहती है, राज्य में भी या कहीं कभी ना कभी सेंट्रल लेवल पे रहा है। फिर बाढ़ आ जाता है, सूखा आ गया, चक्रवात आ गया, प्रमुख कारण है। अब देखिए ऐसे अगर फ्लो चार्ट में अगर लिखें तो क्या दिक्कत है, मतलब सबको तो समझ में आ रहा है ना। तो इसलिए ज़्यादा भाषा या लफाजी करने से बेहतर है कि आप टू द पॉइंट बात लिख के निकल जाओ। यहाँ लिखा हूँ यूएनडीपी के अनुसार पिछले दस वर्षों में जीडीपी का लगभग वन पॉइंट फाइव प्रतिशत संपत्ति नष्ट सिर्फ और सिर्फ हमारे देश में आपदा होने से आई है। अब आपदा होता है, बाढ़ आता है, सूखा आता है, चक्रवात, किससे सबसे अधिक इसका नुकसान गरीब पर ही पड़ता है और गरीब और गरीब हो जाते हैं। यहाँ पर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलिए कि हाँ, अब यहाँ देखिए मैं यहाँ पे क्या किया कि पहले भाई क्या कारण है ये मैं लिख दिया। अब यहाँ आते हैं कि क्या सरकार प्रयास कर रही है। देखिए मैं क्या लिखा हूँ यहाँ पे कि सरकार के पहल तो गरीबी दूर करने के प्रयास, पहला मैं क्या लिखा हूँ, आर्थिक विकास या जीडीपी के द्वारा। भाई सबसे पहली बात तो है कि सरकार जो है ना जीडीपी के द्वारा ही जो है ना गरीबी को कम करने का क्या कर रही है, प्रयास कर रही है, पहला बात। दूसरा, राजकोषीय कर या अनुपालन के द्वारा टैक्स बढ़ाती है, टैक्स लगाती है। फिर कई तरह की हमारी सरकार निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम भी लॉन्च कर की हुई है। और अन्य उपाय जैसे जनसंख्या नियंत्रण करती है, भूमि सुधार करती है, ये भी कहीं ना कहीं जो है ना गरीबी को कम करने के ही उपाय है। अब देखिए ये जो मैं लिखा हूँ, अब देखिए खुद आप समझिए कहीं कोई लीकेज है आंसर में नहीं, सब लीकेज को मैंने भर दिया तो आपको नंबर भी भर भर के मिलेंगे। आगे देखिए आर्थिक विकास, अभी तक 12 पंचवर्षीय योजना का हो चुका है इम्प्लीमेंटेशन। देश की लगभग जीडीपी का लगभग ना 200 लाख करोड़ पार लगभग हो गया हमारे देश का। देश के विकास से ही गरीबी दुष्कर को तोड़ने में मदद मिलती है। सरकार कराधान या सब्सिडी की सहायता से गरीबी कम करने का प्रयास कर रही है। जैसे कि सरकार अगर जिनका जिनका आय अधिक है, अधिक आय पर, अधिक आय वालों पर टैक्स लगा के वही पैसा गरीबों के लिए शिक्षा स्वास्थ्य का सरकार क्या करती है, उपलब्ध करा रही है। फिर खाद्यान्न उर्वरक सब्सिडी सरकार दे रही है और वर्तमान में कुल व्यय का लगभग 9 से 10 प्रतिशत पैसा सब्सिडी पर ही खर्चा होता है। अन्य उपाय देखिए, अन्य कानूनी उपाय भी सरकार ने किया, जैसे कि न्यूनतम मजदूरी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तालीस को लागू किया, जिसमें कि हर एक मजदूर को कुछ न कुछ न्यूनतम मजदूरी मिलना ही चाहिए। फिर शिक्षा का अधिकार लागू किया, मनरेगा, देखिए ये सब मैं जिक्र कर दिया शॉर्ट में। अब देखिए कानूनी उपाय किसी कोई भी अगर इनको देखे देखेगा एग्जामिनर तो सिंपल अच्छा ठीक है लिख दिया, नंबर देखे निकल जाएंगे वो। अगला जनसंख्या नियंत्रण उन्नीस सौ बावन में परिवार नियोजन कार्यक्रम बंध्यान हुआ है, ये सब चीज़ें तो हुआ ही हैं। फिर अगला सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि निर्धनता उन्मूलन कार्यक्रम स्पेशली चलाया गया है, चाहे वो पंचवर्षीय योजना में हो या किसी अलग माध्यम। अब देखिए मैं यहाँ पे आप लेटेस्ट कम से कम कोशिश करें कि पाँच से लेकर आठ योजना का जिक्र, जैसे मैं पहले क्या लिखा हूँ, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना दो हज़ार बाईस में जो कोविड के समय चला था, अन्य योजना चला था, इसमें 1.7 लाख करोड़ का पैकेज दिया गया था कोविड के समय में। 80 करोड़ व्यक्तियों को अनाज का लाभ मिल रहा है अभी भी। प्रधानमंत्री योजना योजना दो हज़ार सोलह चलाया गया था, बीपीएल परिवारों को एलपीजी गैस दिया गया था, इसमें जो है ना दो हज़ार रुपये राशि दी जाती थी, चाहे सोलह सौ रुपये, सोलह सौ रुपये दी जाती थी, ठीक ना। फिर यहाँ पे देखिए आयुष्मान भारत स्कीम लाया गया है, जिसमें कि स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र लगभग 1.5 लाख करोड़ खुलेंगे और राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण योजना के तहत 10 करोड़ परिवार को इसमें शामिल किया जाएगा और 5 लाख रुपए का बीमा भी कराया जाएगा। ये भी कार्यक्रम हो गया। फिर देखिए राष्ट्रीय कौशल विकास चल रहा है, इसमें कि 2022 तक लगभग 1 करोड़ युवाओं को कौशल का विकास का किया जाएगा। राष्ट्रीय आजीविका मिशन जो शहरी क्षेत्र में चलता है, ग्रामीण में चलता है और इसमें स्वयं सहायता समूह के माध्यम से गरीबी खत्म पर जोर दिया गया है। फिर पेंशन योजना सरकार चलाती है, प्रधानमंत्री जनधन योजना है, अटल पेंशन योजना है। फिर सभी के लिए आवास योजना 2022 तक सरकार मोदी जी का टारगेट है। फिर खाद्य सुरक्षा 2023 है तो सॉरी 13 लाया गया है। फिर स्टार्टअप है, स्टैंडअप है, डिजिटल इंडिया कार्यक्रम है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम, ये भी कहीं ना कहीं गरीबी उन्मूलन से जाकर जुट जाती है, क्योंकि ये सब कहीं ना कहीं रोजगार में वृद्धि में सहायक। देखिए मैं कैसे लिख दिया, रोजगार में वृद्धि हेतु। फिर एक है स्वर्ण जयंती ग्रामीण ग्राम और शहरी योजनाएं हैं। तो ये सब मैं कई सारा योजना को जिक्र करके चीज़ों को लिख दिया। अब अंतिम आगे की राह भी दिखा दिया। बास देखिए जब भी कभी ऐसे प्रश्न आप लिखें तो आगे की राह अपना कुछ फ्यूचर जरूर, अपना कुछ ना जो आप क्या सोचते हैं इसके बारे में अपना कुछ ना जरूर लिखें ताकि अच्छे नंबर मिलेंगे। अब देखिए यहाँ लिखा आगे की राह, मैं क्या बताया कि वास्तविक गरीबी की संख्या का पता लगाना। देखिए सबसे बड़ा दिक्कत ये है कि हमारे देश में कितने लोग एक्चुअल में गरीब हैं ये अभी तक पता ही नहीं चल पाया है। भूमि सुधार पर ध्यान देना चाहिए, महिलाओं की कार्य भागीदारी बढ़ाना चाहिए, लघु कुटीर उद्योग की स्थापना करनी चाहिए, भ्रष्टाचार पर रोक रोक लगना चाहिए, आधारभूत संरचना का तीव्र विकास, कृषि में सुधार होना चाहिए। निष्कर्षतः गरीबी को समाप्त करने हेतु सरकार के समय विकास नीति को अपनाना चाहिए ताकि एस डी जी दो हज़ार तेईस के लक्ष्यों को पूरा किया जा सके। अब देखिए ये जो मैं लिखा लगभग 4 पेज में आपको लिख के दिखाया। अगर आप ऐसे आंसर लिखेंगे तो 22, 23, 24 मार्क्स के लिए आराम से आप तैयार हो सकते हैं। और हमारे इस मॉडल आंसर सीखिए कि कैसे आंसर को आप लिख सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो मैं दिया था। हाँ, ये क्वेश्चन था कि समावेशी विकास से आप क्या समझते हैं, भारत में समावेशी विकास की अवधारणा को जमीनी स्तर पर लागू करने में क्या समस्याएं हैं, बिहार सरकार के द्वारा इस दिशा में क्या-क्या प्रयास किया जा रहा है, इसकी भी चर्चा करें। देखिए क्वेश्चन कई पार्ट में पढ़िए। पहला तो क्या होता है समावेशी विकास लिखना था लगभग 70-80 वर्ड में जो भी आपके पास शब्द हो। फिर इसको लागू करने में क्या मेन चुनौतियां हमारे देश या राज्य में है, फिर इसमें बिहार सरकार के लिए इस दिशा में क्या क्या प्रयास करे ये भी आपको लिखना है। अब आइए देखिए मैं कैसे इस आंसर को आपको दिखा के लिख के दिखा रहा हूँ। देखिए पहला यहाँ पे कि सबसे पहले हमने क्या किया कि क्या होता है आपका समावेशी विकास। देखिए मैं उसको दिखाने का कोशिश कर, देखिए मैं क्या लिखा हूँ, समावेशी विकास गांधी जी के रामराज्य की संकल्पना के बेहद करीब है। इसके अनुसार विकास की वह प्रक्रिया जिसमें सभी व्यक्ति, अमीर हो गरीब हो, सभी भौगोलिक क्षेत्र, अगड़ा क्षेत्र हो या पिछड़ा क्षेत्र हो, ग्रामीण या शहरी क्षेत्र हो, सभी आर्थिक क्षेत्र, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक तथा महिला व पुरुष की उचित भागीदारी हो तथा विकास का लाभ सभी तक ऊर्ध्वाधर, मतलब कि वर्टिकल भी हो और हॉरिजॉन्टल भी सब लोगों तक लाभ का फायदा पहुंचे, इसी को हम क्या बोलते हैं, समावेशी विकास। अब देखिए मैं यहाँ क्या किया, थोड़ा गांधी जी का जिक्र कर दिया, कुछ कुछ और भी कुछ डेटा का मतलब कुछ कुछ चीज़ें लिख दिया, सब लोग को शामिल कर दिया जाए, उसी को हम क्या बोलते हैं, समावेशी विकास बोलते हैं। मतलब कि सर हर एक क्षेत्र का विकास हो, महिला पुरुष सब, पर्यावरण सबका ध्यान रखा जाए, इसको हम सिंपल बोलते हैं समावेशी विकास। अब देखिए मैं आगे क्या किया हूँ, समावेशी विकास की संकल्पना एक व्यापक आयाम है, बड़ा डायमेंशन है, इसे हम निम्न रेखा चित्र से समझ सकते हैं। देखिए मैं यहाँ क्या किया हूँ, देखिए समावेशी विकास की संकल्पना कैसे तैयार होती है, आर्थिक और वित्तीय समावेशन मतलब कि सभी के पास बैंक, सबके पास पेंशन की सुविधा, ये सब होनी चाहिए। अगला सामाजिक समावेशन, सामाजिक न्याय हो, समानता हो, और सबसे बड़ी बात है पर्यावरण संरक्षण पर भी इस पर फोकस किया जाता है। और मैं देखिए इसी तीनों के बीच वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, समावेशी विकास की संकल्पना। ऐसा आप फ्लोचार्ट दिखा सकते हैं। फिर यहाँ देखिए मैं क्या लिखा हूँ, अगर आपको समावेशी विकास करना इसमें क्या क्या मेन एलिमेंट या तत्व होंगे। देखिए पहला मैं क्या लिखा हूँ, कृषि का विकास, हर एक समाज का हर एक सामाजिक क्षेत्र का विकास होना चाहिए, आय का समान वितरण होना चाहिए, पर्यावरण संरक्षण होना चाहिए, क्षेत्रीय विषमता को दूर करना चाहिए, औद्योगिक विकास होना चाहिए, गरीबी कम होनी चाहिए। मतलब ये सब कहीं ना कहीं जन आपके समावेशी विकास के मेनली जो है ना तत्व होते हैं। तो अब देखिए मैं यहाँ कैसे जो लगभग कोशिश किया कि आपका लगभग सत्तर अस्सी वर्ड में क्या होता है ये विकास, इसको मैंने फ्लो चार्ट से भी, डायग्राम से भी और दिखने में थोड़ा ठीक ठाक लगे इसको मैं बना दिया। अब यहाँ आगे मैं लिखा हूँ कि भारत में समय विकास की जड़ संविधान की प्रस्तावना और नीति तत्व में समाहित तथा भारत सरकार द्वारा इसी का उन्नीस सौ इक्यावन से विभिन्न पंचवर्षीय योजना के माध्यम से इसको प्राप्त करने की योग अग्रसर, परंतु इक्यानवे के नई आर्थिक नीति से उपजी सामाजिक और आर्थिक विषमताओं को दूर करने हेतु जो है ग्यारहवीं और पंचवीं पंचवर्षीय योजना को समावेशी विकास का पर मूलतः ध्यान केंद्रित किया। मतलब सिंपल यहाँ मैं ये लिखा हूँ कि देश जब आज़ाद हुआ तो आपको पता है कि हमारे यहाँ क्या लागू हुआ था, पंचवर्षीय योजना लागू हुआ था। लेकिन क्या हुआ कि कई क्षेत्र पीछे रह गए और कई क्षेत्र जो है ना और आगे निकल गए। वही मैं लिखा हूँ कि जब जब कई क्षेत्र पीछे आगे रह गए तो उन्नीस सौ इक्यानवे जो नई आर्थिक नीति जो आया था उसके बाद भी कई विषमताएं क्रिएट हो गए थे। उसको दूर करने के लिए सरकार ने क्या किया, ग्यारहवीं और बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मूल लक्ष्य ही रखा था क्या, समावेशी विकास। हमारे यहाँ जो है ना दो हज़ार जो है ना सात, दो हज़ार सात से लेके दो हज़ार बारह तक चला था ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, और बारह से लेके दो हज़ार सत्रह तक चला था आपका सॉरी 2007 से लेकर बारह चला था ग्यारहवीं और बारह से दो हज़ार सात चला था बारहवीं पंचवर्षीय। दोनों योजनाओं का मेन जो लक्ष्य था हमारे देश का समावेशी विकास करना ही था, मतलब कि कोई क्षेत्र ना छूटे, कोई महिला पुरुष गरीब अमीर सबका विकास हो जाए। और बारहवीं योजना में तो लक्ष्य ही हमने रखा था तीव्र तथा सतत विकास के के साथ अधिक समावेशी विकास का लक्ष्य, आप ये भी जिक्र कर सकते हैं। आगे देखिए, परंतु ये तो हो गया कि भाई हमने समावेशी विकास को लेकर प्रयास किया, लेकिन मैं यहाँ लिखा हूँ परंतु कई वैश्विक आंकड़े तथा देश की वर्तमान सामाजिक आर्थिक परिस्थितियाँ इस ओर इंगित करती है कि भारत समावेशी विकास की प्रक्रिया में बहुत ही क्या है, पीछे है। अधिक मैं यहाँ क्या लिखा हूँ, आपको अभी जस्ट बताया कि देश की 10% आबादी के पास कुल राष्ट्र संपत्ति का 74% संपत्ति है। अब इतना अगर संपत्ति मैक्सिमम जो है किस कुछ ही लोगों के पास है तो ऑब्वियस सी बात है जो है ना सामाजिक विकास नहीं हो पाएगा। जबकि समावेशी विकास क्या मानता है कि भाई सबके पास संपत्ति का समान वितरण हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है देश में। अगला, वैश्विक लैंगिक सूचकांक में भी इंडिया का स्थान एक सौ तिरपन देशों में 112 है, ये दो हज़ार बीस की डेटा है, आप लेटेस्ट डेटा यूज कर सकते हैं। और यहाँ गिनी गुणांक का मान भी जो है ना काफ़ी ज़्यादा है, जो कि जो है विषमता को दिखाता है। एन एस एस ओ की रिपोर्ट के अनुसार भारत में शहरी परिवारों का औसतन संपत्ति लगभग 28 लाख है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र में 10 लाख ही है संपत्ति। मतलब कहने का मतलब यह है यहाँ भी आपको शहरी और ग्रामीण भारत में भी काफ़ी अंतर दिखाई पड़ती है। मतलब ये कहीं ना कहीं सामाजिक विकास की दृष्टि में हम लोग काफ़ी पीछे हैं। आगे हमने लिखा है आखिर क्या वजह है कि ये नहीं हो पाया, तो मैं लिखा हूँ भारत में सामाजिक विकास को आखिर जमीनी स्तर पर लागू करने में क्या क्या आवश्यक चुनौतियां हैं। अब उसका मैं जिक्र क्वेश्चन के हर एक पर मैं कैसे डील कर रहा हूँ। पहला तो गरीबी वही है, गरीबी अगर ज़्यादा होगा ऑब्वियस सी बात है हम उस चीज़ को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। बेरोजगारी ज़्यादा होगा तो लोग बेरोजगार रहेंगे और गरीब होंगे तो हम उस विकास को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। कृषि का क्या है, काफ़ी पिछड़ापन, देखिए मैं लिख दिया कृषि काफ़ी पिछड़ापन है। सत्तर प्रतिशत आबादी आज भी कृषि पर डिपेंड, लेकिन जीडीपी मात्र वही पंद्रह से लेके एटीन प्रतिशत योगदान है। उसके बाद सामाजिक विकास के मुद्दे हैं, जैसे कि शिक्षा का दर काफ़ी नीचे है, 75 आबादी मात्र पढ़ी लिखी है, महिलाओं की स्थिति काफ़ी ख़राब है, स्वास्थ्य पर जो जीडीपी का मात्र one point seven, one point seven रुपया खर्चा होता है, जिस कारण जो है ना यही समस्या निकल के सामने आती है। और वैश्विक भूख सूचकांक इंडिया भी एक सौ सात, एक सौ, अभी लेटेस्ट कितना है, 107 रैंकिंग पर है। और महिलाओं की स्थिति भी जो है पुरुषों के मुकाबले काफ़ी निम्न है। अब वही यहाँ देखिए मैं लिख दिया हूँ कि हमारे देश में जो ना समावेशी विकास नहीं होने के पीछे पहला रीजन तो गरीबी है, दूसरा बेरोजगारी है, तीसरा कृषि का पिछड़ापन है, सामाजिक मुद्दे का विकास नहीं होना है, और सबसे बड़ी बात है कि क्षेत्रीय विषमता। हमारे देश के जैसे लिखा ना भारत के तटीय राज्य केरला हो गया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु, महाराष्ट्र विकसित श्रेणी में है, वहीं स्थल जो लैंड लॉक राज्य है बिहार है, राजस्थान, यूपी काफ़ी अविकसित, मतलब कहीं ना कहीं क्षेत्रीय प्राकृतिक वजह से भी जो है ना ऐसा हुआ है।
और विकसित राज्यों की प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा हो, हो रही है। इसके अलावा भी भ्रष्टाचार, आधारभूत संरचना का अभाव, ग्रामीण क्षेत्रों में बैंकों की कमी, विनिर्माण क्षेत्र में कमी, उद्योग विकास विकास का अभाव, अन्य कारण जिसके समय से विकास को धरातल पर उतारा नहीं जा सका। ये सब मैं कारण लिख दिया क्यों अभी ऐसा हो रहा है। अब नेक्स्ट चलिए, अब चूंकि क्वेश्चन था बिहार सरकार के क्या प्रयास हो रहे हैं, हमें लिख दिया बिहार सरकार के द्वारा क्या गया प्रयास। देखिए क्या क्या है। देखिए जब भी कभी समावेशी विकास लिखे तो सामाजिक होना चाहिए, आर्थिक भी होना चाहिए और पर्यावरणीय भी होना चाहिए। अब यहाँ देखिए मैं तीनों को डील कर दिया हूँ। समावेशी विकास में बिहार सरकार क्या कर रही है, पहला पंचायती राज व्यवस्था में महिलाओं को पचास और नौकरी में पैंतीस आरक्षण दिया है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग और महादलित वर्ग की अलग श्रेणी से में बांटकर योजनाओं को उनका लाभ दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत बालिकाओं को जन्म से लेकर विवाह तक लगभग पचास हज़ार रुपये दिया जा रहा है। एक है कार्यक्रम सतत जीविकोपार्जन योजना के तहत लगभग स्वयं सहायता गठन गठन किया जा रहा है। मनरेगा लागू है। शिक्षा स्तर को बढ़ाने तो प्रत्येक ब्लॉक में स्कूल और बालिका विद्यालय खोला जा रहा है। अब देखिए तो समाज को आर्थिक में देखिए सरकार क्या क्या कर रही है। कृषि रोड में विकास थ्री अभी चल ही रहा है। हमारे देश का जो हमारे जो है ना यहाँ पे जो है ना सात निश्चय कार्यक्रम चलाया जा रहा है। स्टार्टअप नीति, औद्योगिक नीति लागू लागू किया जा रहा है। ये सब कहीं ना कहीं ना आर्थिक को ध्यान में रख के सरकार कर रही है। फिर देखिए पर्यावरण के लिए जल जीवन हरियाली लॉन्च किया है, ठीक ना। और भी कई सरकार प्रयास बाढ़ नियंत्रण पर प्रयास कर रही है। इसके अलावा भी और भी बिहार सरकार कुछ कार्यक्रम जैसे कि है यहाँ पे हर घर घर नल का जल, मुख्यमंत्री बागवानी योजना, जैविक कॉरिडोर, हर घर बिजली, ये सब कहीं ना कहीं आपको सामाजिक विकास की प्रक्रिया में भारत बिहार को आगे ले जाने का ही एक प्रयास है, ठीक ना। ये सभी समावेशी विकास को लक्षित कार्यक्रम में बता दिया यहाँ पे। आगे बिहार सरकार के उपरोक्त कार्यक्रमों का अगर हम परीक्षण करें तो पाते हैं कि पता चलता है कि बिहार का वार्षिक विकास दर पिछले तीन वर्षों से राष्ट्रीय औसत से क्या रहा है, कम रहा है। सब्जी उत्पादन लगभग देश में तीसरा स्थान रहा है। पच्चीस अक्टूबर अठारह को सभी घरों में बिजली पहुंचा दी गई है, परंतु अभी भी कई पैरामीटर पर राष्ट्रीय स्तर से मतलब सिंपल यहाँ हमें दिखा दिए हैं कि अगर हम एक मूल्यांकन करें तो जो है ना बिहार समावेशी विकास की दृष्टि में कहाँ अभी ठहरता है। तो ये दिखा, अब अंतिम में लिख, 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 लिख दिया मैं कि निष्कर्षतः भारत और बिहार सरकार द्वारा समावेशी विकास की प्रक्रिया को सतत रूप से चलाए जाने की आवश्यकता है, खास करके स्वास्थ्य, शिक्षा, आधारभूत संरचना, वित्तीय समावेशन, गरीबी निवारण कार्यक्रम, ग्रामीण विकास पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है, ताकि दो हज़ार तेईस तक सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर सके तो भारत गांधी जी के सपनों का देश बन सके। आप ऐसे करके आंसर को क्या कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं, ठीक है। अब ये देखिए ये हो गया, मैं जो आपको बता दिया कि जो कैसे कैसे इसका जो आप आंसर जो है ना एक बेहतर ढंग से लिख सकते हैं, तो आप इसे सीखें, ठीक ना। बाकी ये दो आपका हो गया मुनाफा डिस्कस, ठीक ना। बाकी जिनको भी आ, फिर से मैं बोल देता हूँ, जिनको भी डेली answer writting प्रोग्राम जुड़ना है, क्योंकि अभी इकोनॉमी चल रहा है, तो वो नीचे दिए गए व्हाट्सअप नंबर या कॉल कर लें, मैसेज कर लें। उसके बाद जो है ना एक नवंबर से फिर से जो है ना सिक्सटी सेवन्थ को ध्यान में रखते हुए फिर मेंस का answer writting प्रोग्राम चला, जिसमें लगभग पचास या पचपन दिन का होगा, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि हर एक टॉपिक से दो दो क्वेश्चन लिखा जाए डेली, आपको दो डी आई दिया जाए, ठीक ना। उसके बाद जो है ना फुल टेस्ट हाफ टेस्ट लेके जो है ना आपकी तैयारी को एक बेहतर मुकाम पे पहुंचाने का मेरा प्रयास रहेगा। तो बाकी जो है ना मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.